Hello all and welcome back again to Modern History series. Modern History की सीरीज़ में this is probably the last class and um, in the last class we have discussed about Round Table Conference, Poona Pact और इसके सब के बाद में अल्टीमेटली हम लोगों ने देखा था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 ये पास किया गया था। ये जो government of India act pass किया गया था ये अल्टीमेटली साइमन कमीशन की report, Nehru report, Jinnah formula, round table conference, white paper और लिनलिथगो रिपोर्ट, इन सब के अल्टीमेट कंक्लूजन के तौर पर ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 पास किया गया था। इस एक्ट के पास करने के बाद में ही तुरंत के तुरंत कई सारे ऐसे नियम थे जिसको लागू करना था और इसमें से ही एक इंपॉर्टेंट चीज़ थी, वो थी प्रोविंशियल इलेक्शंस। और इस प्रोविंशियल इलेक्शंस के लिए अब नेक्स्ट एपिसोड इलेक्शन कंटेस्ट कराना ही था। तो हम लोग फटाफट बात करते हैं ज़रा 1937 के इलेक्शंस के बारे में। तो 1937 के इलेक्शंस यानी कि 1937 के प्रोविंशियल इलेक्शन के बारे में अगर बात किया जाए कि आखिर में क्या हुआ था, कैसे हुआ था और यहाँ पर किस तरीके की परफॉर्मेंस थी, क्योंकि ऑलरेडी हम लोगों ने एक और इलेक्शन के बारे में ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है जहाँ पर जो स्वराजिस्ट थे उन्होंने इलेक्शन में कंटेस्ट किया था और अल्टीमेटली वहाँ पर भी उन्होंने एक अच्छी खासी बढ़त बनाई थी। और इस तरीके से हमारे फर्स्ट स्पीकर विट्ठल भाई के रूप में और सिमिलरली इसी तरीके से कई सारे पार्लियामेंटेरियंस या फिर पार्लियामेंटेरियन तो नहीं कहेंगे लेकिन हाउस के मेंबर आप बोल सकते हैं उस समय के, और बाकी मेयर्स वगैरह कई सारे हमारे बना दिए गए थे। और इस तरीके से जो इंडियन पीपल थे they started getting into representation और एक तरीके से बोल सकते हैं कि ये भी लेजिस्लेचर के पार्ट बन गए थे। अल्टीमेटली अगर बात किया जाए इस प्रोविंशियल इलेक्शन से रिलेटेड क्या कुछ चीज़ें हुई थी, तो प्रोविंशियल इलेक्शन ये 1937 में होना था, लेकिन उससे पहले कांग्रेस में इस चीज़ को लेकर के रेजोल्यूशन आनी थी। तो 1936 में कांग्रेस की सेशन होती है लखनऊ और फैज़पुर में। तो लखनऊ और फैज़पुर के सेशन होती है, ऑब्वियसली जो लखनऊ की सेशन है वो स्पेशल सेशन है। तो यहाँ पर इस फैज़पुर के सेशन में यहाँ पर इन लोगों ने इलेक्शन को कंटेस्ट करने के लिए रेजोल्यूशन पास किया और इस तौर पर यहाँ पर इन्होंने इलेक्शन का जो सिंबल बनाया था वो सिंबल था एक येलो बॉक्स, पीला बक्सा, येलो बॉक्स इन लोगों ने बनाया था एज पार्ट ऑफ सिंबल के तौर पर। अगर बात किया जाए कि इलेक्शन में क्या रिजल्ट निकला था, 1937 का फिर इलेक्शन होता है। इलेक्शन में फिर अल्टीमेटली कई जगहों पर मेजॉरिटी आती है। अब मेजॉरिटी कहाँ कहाँ पर आती है ये देख लेते हैं। मेजॉरिटी आती है उत्तर प्रदेश में, मध्य प्रांत में, बिहार में, ठीक है, इसके अलावा मद्रास में, this is Madras, इसके अलावा उड़ीसा में। अब अगर देखें कि आखिर में कौन-कौन से यहाँ पर सीएम बनाए जाते हैं, सीएम इन द सेंस कि यहाँ पर लीडिंग पार्टी के कौन से हेड रहते हैं, तो उत्तर प्रदेश में सीधी सी बात है गोविंद वल्लभ पंत जी बनाए जाएंगे क्योंकि यहीं से ये कंटेस्ट भी कर रहे थे। इसी तरीके से मध्य प्रांत में बात करें तो डॉक्टर खरे थे जो जीत करके आगे आए थे। सिमिलरली अगर बिहार में बात करें तो Shri Krishna Singh, this is Shri कृष्ण सिंह ये आए थे आगे जीत करके। सिमिलरली मद्रास में अगर बात करें तो यहाँ पर भी पेट है राजगोपालाचारी, तो this is Rajagopalachari, यहाँ से ये जीत करके आगे आए। सिमिलरली उड़ीसा से बात करें तो Hari Krishna, Hari sorry Hare Krishna, this is Hare Krishna Mehta, ये यहाँ से ये जीत करके आगे आए थे। क्लियर। अब ये तो हुई मेजॉरिटी, लेकिन कुछ थी जहाँ पर लार्जेस्ट पार्टी के तौर पर कांग्रेस आगे आई थी, और वो लार्जेस्ट पार्टी के तौर पर कहाँ कहाँ पर सामने आई थी? ये आई थी बॉम्बे में, तो this is Bombay. और बॉ-, बॉम्बे से जो लीडिंग पार्टी के जो नेता थे वो थे बी जी खरे, तो this is B G Khare. Clear. इसी, इसके अलावा असम से लार्जेस्ट पार्टी के तौर पर चुन करके आई थी, और फिर नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस यहाँ से भी ये लीडिंग पार्टी के रूप में आई थी, और यहाँ से भी अगेन डॉक्टर खान अब्दुल गफ्फार खान यही बनेंगे यहाँ के लीडर। लेकिन कुछ जगहों थी, जगहें थी जहाँ पर जो है ये माइनॉरिटी में, कांग्रेस जो है वो माइनॉरिटी में आई, या फिर इन शॉर्ट कहिए कि ये फेल हो गई थी। तो वो कौन-कौन सी जगहें थी? सिंपल सी बात है, बंगाल का इलाका था, बंगाल में कांग्रेस फेल हो गई थी। इसके अलावा पंजाब का इलाका था और सिंध का इलाका था। अब देखिए इसमें से कुछ इलाके ऐसे थे जो मुस्लिम लीग के अंडर में आ गए थे, जैसे कि बंगाल में यहाँ पर मुस्लिम लीग और कृषक पार्टी, इन दोनों ने मिल करके, तब कृषक पार्टी इन दोनों ने मिल करके गवर्नमेंट अपनी बनाई थी। पंजाब में इसी तरीके से बात करें तो यहाँ पर भी मुस्लिम लीग और यूनियनिस्ट पार्टी ऑफ पंजाब जो थी ये मिल करके, यूनियनिस्ट पार्टी इन दोनों ने मिल करके अल्टीमेटली गवर्नमेंट बनाया था। और सिंध में तो खैर मुस्लिम लीग जीत ही गई थी, तो यहाँ पर कोई दिक्कत ही नहीं है। क्लियर। अब इस तरीके से अल्टीमेटली प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स जो हैं वो बन जाती हैं। प्रोविंशियल गवर्नमेंट बनने के बाद में एक सेंट्रल कंट्रोल काउंसिल बनाई जाती है, तो this is central control council बनाई जाती है, और ये बेसिकली एक तरीके से गवर्नेंस के लिए बनाई जाती है। इसको बनाने के पीछे कौन-कौन से लोग रहते हैं? एक रहते हैं सरदार पटेल, तो this is Sardar Patel रहते हैं। देखिए ये सब चीज़ें आपको याद ही करनी है, ठीक है। इसके अलावा मौलाना आज़ाद रहते हैं, तो this is मौलाना आज़ाद। इसी तरीके से राजेंद्र प्रसाद रहते हैं, तो this is Rajendra Prasad. बनाने के बाद में ऑब्वियस सी बात है कंट्रोल अच्छा रहेगा और ये चीज़ें की जा रही होती थी। लेकिन इसी बीच में क्या होता है कि 1939 में वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हो जाती है, and this is world war 2। और बिना, चूँकि देखिए यूनियन में जो गवर्नमेंट है सो गवर्नमेंट है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर मान लेते हैं कि ब्रिटिश है, लेकिन अल्टीमेटली प्रोविंसेस में तो अब प्रोविंसेस में कांग्रेस तो आ चुकी है, या फिर इन शॉर्ट बोलिए कि यहाँ पर इंडियंस तो आ चुके हैं, तो कभी भी कोई भी अगर डिसीजन लेना है तो ऑब्वियसली ब्रिटिशर्स को इंडियंस के साथ में एक बार सलाह मशवरा कर लेना चाहिए। लेकिन ब्रिटिशर ने बिना इंडियन से पूछे सीधे इंडिया को एज अ पार्टी बना दिया गया था वर्ल्ड वॉर टू का, इंडिया एज पार्टी। अब जब इंडिया एज अ पार्टी बना दिया गया तो ऑब्वियस सी बात है जो प्रोविंसेस हैं और जो यहाँ पर गवर्नमेंट है इनके एग्जिस्टेंस पर एक क्वेश्चन हो जाता है कि आखिर में ये हमें गवर्नेंस दिए क्यों हैं, हमें रिप्रेजेंटेशन दिए क्यों है? अगर हम इस तरीके के डिसीजन मेकिंग नहीं कर सकते हैं तो इन्होंने हमें दिया ही क्यों है? क्या हम लोग सिर्फ और सिर्फ एक पपेट के तरीके से ही हैं? और इस कारण से अल्टीमेटली 22 दिसंबर 1939 को जो कांग्रेस है, जहाँ जहाँ पर भी कांग्रेस अपनी गवर्नमेंट बना के रखी रहती है, वो सब लाइन से रेजिग्नेशन दे देते हैं और अल्टीमेटली यहाँ पर गवर्नमेंट जो होती है वो फॉल कर जाती है। ये जो 22 दिसंबर 1939 का ये जो डे है, इसे अंबेडकर, this is Ambedkar और, और मुस्लिम लीग ने इसे एक मुक्ति दिवस यानी कि फ्री डे के रूप में, फ्री डे या फिर इसी को बोल सकते हैं आपकी मुक्ति दिवस, मुक्ति दिवस के तौर पर इन लोगों ने सेलिब्रेट किया था जब कांग्रेस ने जो है एक तरीके से रेजिग्नेशन दे दिया था। अब अगर बात किया जाए एक 1937 वाला जो यहाँ पर फैज़पुर का समिट हुआ है, this is the Faizpur एक तरीके से एनुअल समिट जो हुई है, यहाँ पर नंदलाल बोस एक थे, this is Nandlal Bose, एक छोटा सा फैक्ट है, नंदलाल बोस, एक सेकेंड, चलिए ठीक है आप लोग देख लीजिएगा। नंदलाल बोस एक हैं, इन्होंने क्या किया था, एक तिलक नगर बनाया था, तो this is Tilak Nagar बनाया था। तो ये ध्यान रखिएगा, कई बार पूछा जाता है कि तिलक नगर जो है वो किसने बनाया था, किसका ब्रेन चाइल्ड था, है ना, तो ये ध्यान रखिएगा कि इसी वाले मीटिंग में ये चीज़ बनाई गई थी, तो ये काम किया गया था। प्रोविंशियल इलेक्शन में अब ज़रा देख लेते हैं डिटेल्स क्या है। तो 1937 में प्रोविंशियल इलेक्शंस होते हैं। Government of India has empowered Indians to fight in election. Election जो है अल्टीमेटली होता है, अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टी अलग-अलग जगहों से जो है फाइट करती है। जैसे कि पंजाब हो गया तो यहाँ से यूनियनिस्ट पार्टी है जिसके लीडर रहते हैं अबसार हुसैन। इसी तरीके से बंगाल से कृषक प्रजा पार्टी रहती है जिसके लीडर रहते हैं Fazlul Huq. Bengal and central province से अगर देखा जाए तो इंडियन लेबर पार्टी रहती है डॉक्टर अंबेडकर की। इसी तरीके से इंडियन वर्कर्स पार्टी भी रहती है। ऑल्दो अंबेडकर जो है इन्होंने बॉम्बे प्रेसिडेंसी से फाइट किया था, लेकिन इनकी जो पार्टी थी वो बंगाल से फाइट कर रही थी, ये ध्यान रखिएगा, दोनों में there is there are differences. इसके अलावा जो है कांग्रेस थी, टोटल सीट 1585 थी, कांग्रेस ने इसमें से 711 सीट जीत लिया था और इस तरीके से टोटल 8 प्रोविंसेस में कांग्रेस ने गवर्नमेंट बना ली थी, 5 प्रोविंस में मेजॉरिटी आए थे और 3 जो है वो अलायंस से बनाए गए थे। इसमें हम लोगों ने ऑलरेडी देख लिया कि यूपी, बिहार, उड़ीसा, सेंट्रल प्रोविंस, मद्रास, यहाँ पर गवर्नमेंट बना ली गई थी। क्लियर हो गया। बॉम्बे में 175 सीट हुई थी, कांग्रेस ने 86 जीता था, अंबेडकर 13 सीट, मतलब अच्छा खासा इन लोगों ने जीत करके रखा हुआ था। इतना डिटेलिंग तो खैर इंपॉर्टेंट नहीं है बिल्कुल भी, लेकिन खैर एक आइडिया होना चाहिए और हम, हम लोगों ने जो भी पेन पेपर से डिस्कस किया है वो तो आपको पता होना चाहिए। अल्टीमेटली जो होता है मुस्लिम लीग भी जो है अच्छी खासी रिजर्व सीट पर जो है अपनी, आ, मतलब जीत हासिल करती है, लेकिन कहीं ना कहीं मुस्लिम लीग जो है वो एक फेल्ड पार्टी के रूप में निकल करके आती है, क्योंकि पंजाब में अगर देखें तो मुस्लिम लीग केवल 2 सीट जीतती है, सिंध में केवल 3 सीट जीतती है, लेकिन अलायंस बना करके अल्टीमेटली ये लोग शासन में तो आ जाते हैं। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स इन लोगों के बारे में ऑलरेडी हम लोगों ने देख लिया है कि कौन-कौन से कहाँ-कहाँ पर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर बनाए जाते हैं। 1939 में वर्ल्ड वॉर होती है और यहाँ के इस समय के वाइसराय रहते हैं लिनलिथगो। वाइसराय ने इंडिया को एज ए पार्टी डिक्लेयर कर दिया था without even asking the Congress और the government. When Congress जब अपोज करती है तो वाइसराय इमरजेंसी डिक्लेयर कर देते हैं और इस कारण से कांग्रेस ने रेजिग्नेशन दे दिया था और इस तरह से मुक्ति दिवस की शुरुआत हो जाती है। Now Congress got free time, अच्छा खासा फ्री टाइम था, तो इन लोगों ने क्या है एनुअल मीटिंग को फोकस किया। 1940 में फिर रामगढ़ बिहार में यहाँ पर, अम, मीटिंग करते हैं और इस समय चेयरपर्सन बनाए जाते हैं अबुल कलाम और ये बेसिकली अगले पाँच सालों के लिए यही डिक्लेयर कर दिए जाते हैं। अब यहाँ पर न्यू न्यू रेजोल्यूशन जो है वो पास किया जाता है कांग्रेस में। रेजोल्यूशन क्या रहता है, अब हमें इंटरिम नेशनल गवर्नमेंट बनानी है, इंटरिम नेशनल गवर्नमेंट बनानी है वर्ल्ड वॉर के बाद में। अब देखिए केस यहाँ पर ये होता है कि वर्ल्ड वॉर में आप इंटरिम गवर्नमेंट हमें बनाने दीजिए और फिर उसके बाद से हम लोग वर्ल्ड वॉर में आपकी सहायता करेंगे, ऐसा इंडियन कांग्रेस मैन ने, अ, ब्रिटिशर को कहा था। और इसी चीज़ को लेकर के अल्टीमेटली अब जो है नेगोशिएशन स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन ये रेजोल्यूशन पहले ही पास किया जा चुका था कांग्रेस में कि हमें एक इंटरिम नेशनल गवर्नमेंट अब बनाने दीजिए। अभी तक अगर कांग्रेस के बारे में बात करें तो ये केवल और केवल प्रोविंसेस में ही रुकी हुई थी, लेकिन अब ये थोड़े से इनके जो कह लीजिए कि डिमांड थी वो ब्रॉडन हो गई थी और अब ये नेशनल गवर्नमेंट के लिए डिमांड करने लगे थे, इंटरिम नेशनल गवर्नमेंट के लिए डिमांड करने लगे थे। इस नेशनल गवर्नमेंट की डिमांड के कारण से ही अल्टीमेटली जो लिनलिथगो थे इन्होंने रेजोल्यूशन को रिजेक्ट कर दिया और ऐसा एक्सपेक्टेड भी था खैर। और ultimately as part of the resolution इन्होंने एक लिनलिथगो ने एक अगस्त ऑफर इन्होंने दिया था। अगस्त ऑफर के बारे में ऑलरेडी हम लोग एक सेपरेट वीडियो में डिस्कशन कर रखे हैं, तो आपको आइडिया लग गया होगा कि अगस्त ऑफर में क्या चीज़ थी। अगस्त ऑफर के रूप में डोमिनियन स्टेटस जो है वो दिया गया था और इस तरीके से अगस्त ऑफर के फेल होने के बाद में एक तरफ मुस्लिम लीग भी अब अपना पाकिस्तान का कंसेप्ट बनाने लगी थी। तो जो पाकिस्तान का कंसेप्ट था ये था brain child of Chaudhry Rahmat Ali. ये जो चौधरी रहमत अली थे कैम्ब्रिज स्टूडेंट थे, कैम्ब्रिज के मतलब वहाँ की जो यूनिवर्सिटी है उसके स्टूडेंट थे और उन्होंने पाकिस्तान का कंसेप्ट दिया था। पाकिस्तान का मतलब था पंजाब, अफगानिस्तान, कश्मीर, सिंध और बलूचिस्तान का एरिया, और इस तरीके से ये पाकिस्तान बन जाती है। डिमांड ऑफ पाकिस्तान के बारे में अगर बात किया जाए तो ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है और इस इंपॉर्टेंट चीज़ से पहले ज़रा कुछ और भी इंपॉर्टेंट चीज़ है उनको भी हम लोग फटाफट डिस्कस कर लेते हैं एक सेपरेट पेज ले करके। और ये सेपरेट पेज बेसिकली हम लोग यहाँ पर बातें करेंगे कि आखिर में कांग्रेस में और क्या-क्या डेवलपमेंट्स हुए हैं। सो बेसिकली चलिए फटाफट हम लोग देख लेते हैं कांग्रेस में क्या-क्या डेवलपमेंट हुए हैं आफ्टर 1935। ठीक है, कांग्रेस आफ्टर 1935 अगर देखें क्या-क्या चीज़ें हुई हैं तो देखिए कांग्रेस में अल्टीमेटली क्या होती है कि एक नेशनल प्लानिंग कमीशन बनाई जाती है, नेशनल प्लानिंग कमीशन बनाया जाता है जब हमारे सुभाष चंद्र बोस आते हैं। ठीक है, सुभाष चंद्र बोस आते हैं तो नेशनल प्लानिंग कमीशन बनाई जाती है। इसके जो चेयरमैन या कह लीजिए जो प्रेसिडेंट है वो नियुक्त किए जाते हैं जवाहरलाल नेहरू, और इनको सपोर्ट करने के लिए घनश्याम दास बिरला, जी डी बिरला रहते हैं, ठीक है, जी डी बिरला रहते हैं। इसके अलावा श्री राम रहते हैं, ठीक है, श्री राम रहते हैं, और रहते हैं Visvesvaraya, this is Visvesvaraya. Clear हो गया? तो ये ध्यान रखिएगा नेशनल प्लानिंग कमीशन, कमीशन के या कमेटी के बारे में। सेकंड अगर बात किया जाए तो कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी एक बनाई गई थी, this is Congress Socialist Party भी एक बनाई गई थी, और ये बनाई गई थी 1934 में। ये बनाई गई थी आचार्य नरेंद्र देव के द्वारा, तो this is आचार्य नरेंद्र देव के द्वारा। और इनके सपोर्ट में और भी लोग थे, कौन-कौन सपोर्ट में थे? जे पी नारायण, जयप्रकाश नारायण थे, ठीक है, और इसके अलावा अच्युत पटवर्धन थे, तो this is Achyut Patwardhan. Clear हो गया? ये सब डिटेल्स हैं जो आपको याद रखनी है। थर्ड पॉइंट अगर देखा जाए तो यही इसी टाइम पर एक बटलर कमीशन भी बनाई गई थी, बटलर कमीशन बनाई गई थी। ये इस बटलर कमीशन का काम क्या था? इसका काम था सेंटर स्टेट रिलेशन को बनाना। तो basically this is centre state relation, केवल आपको यही याद रखना है, सेंटर स्टेट रिलेशन को लेकर के था। और ऑब्वियस सी बात है प्रिंसली स्टेट भी इसमें काउंटेड थे, तो काउंट कर लिया गया था प्रिंसली स्टेट को भी। बनाई कब गई थी ये भी ध्यान रखिएगा, 1927 के दौरान में ही इसे बनाई गई थी। फोर्थ पॉइंट के बारे में बात करें तो यहाँ पर एक all India state people's conference बनाया गया था, all India state people's conference भी बनाया गया था, ठीक है। और ये बनाई गई थी अगेन 1927 में। ये किसके द्वारा बनाई गई थी? ये बनाई गई थी बलवंत राय मेहता के बारे, Balwant Rai Mehta, this is Balwant Rai Mehta, ठीक है। इसके अलावा मणिलाल कोठारी थे, मणिलाल कोठारी, ठीक है। छोटे-छोटे देखिए फैक्ट्स हैं जो state, अ, पीसीएस एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। इसके अलावा जी आर अभयंकर थे, this is Abhyankar, तो ये लोग थे बेसिकली, ठीक है। 1939 में, 1939 में जवाहरलाल नेहरू भी इससे जुड़ जाते हैं, तो ये भी ध्यान रखिएगा, जवाहरलाल नेहरू इससे जुड़ गए हैं। क्लियर हो गया? तो ये चीज़ थी आपकी जो इनके बारे में थी। अब ज़रा हम लोग देख लेते हैं आखिर में ये जो पाकिस्तान का कंसेप्ट है ये क्या है, कैसे है और कहाँ से आया। पाकिस्तान के लिए हम लोग थोड़ा सा मुस्लिम लीग के बारे में भी देख ही लेते हैं। Muslim League I guess we have already discussed, और खैर कोई बात नहीं, हम लोग ज़रा यहीं पर एक बार फटाफट फिर से देख लेते हैं मुस्लिम लीग को लेकर के, ठीक है। मुस्लिम लीग, मुस्लिम लीग के डेवलपमेंट के बारे में तो हम लोगों ने पढ़ रखा है। हम लोग बातें करेंगे डिमांड ऑफ पाकिस्तान को लेकर के। So this is demand of Pakistan. Demand of Pakistan को लेकर के क्या बातें हो रही हैं। देखिए 1930 में एक तरफ जहां पर कांग्रेस अलग काम कर रही थी, मतलब अपना अलग सॉल्ट सत्याग्रह वगैरह कर रही थी, वहीं दूसरी ओर ये लोग भी, मुस्लिम लीग वाले लोग भी इलाहाबाद में मिलते हैं और यहाँ पर मोहम्मद इकबाल में, this is Mohammad Iqbal ने, इकबाल ने आइडिया ऑफ पाकिस्तान सोचा, लेकिन एक्चुअल में आइडिया ऑफ पाकिस्तान पाकिस्तान नहीं था। इन लोगों ने ये कहा कि हमें पाकिस्तान, मतलब पाकिस्तान तो बहुत बाद में आई थी, लेकिन एज ए सेपरेट टेरिटरी इन लोगों ने एक आइडिया ले लिया कि यार हमें एक सेपरेट टेरिटरी चाहिए होगी, ठीक है, जो कि मुसलमानों का रिप्रेजेंटेशन करे। और इस सेपरेट टेरिटरी को इन्होंने नाम दिया था सरहद सूबा, ठीक है। तो this is सरहद ए सूबा, सरहद सूबा इन लोगों ने नाम दिया था। 1933 में इसी तरीके से कैम्ब्रिज के स्टूडेंट रहते हैं, this is Cambridge student रहते हैं चौधरी रहमत अली, जिसके बारे में अभी हम लोगों ने देखा, तो this is Chaudhary Rahmat Ali. इन्होंने आइडिया ऑफ पाकिस्तान दिया, तो इन्होंने पाकिस्तान के बारे में बताया था, वही पाकिस्तान, ठीक है। और इस तरीके से इन्होंने ये कहा कि आज नहीं तो कल, नाउ और नेवर, हमें ये लेकर के रहना होगा। और अल्टीमेटली 1940s में, this is one second, yes, this is 1940s में अल्टीमेटली लाहौर में सेशन होती है, लाहौर सेशन होती है मुस्लिम लीग की, और यहाँ पर एक separate state as a Pakistan demand किया जाता है। तो separate state of Pakistan demand किया जाता है हमारे जिन्ना साहब के द्वारा भी, ठीक है। और इस तरीके से 23 मार्च 1943 को पाकिस्तान डे, पाकिस्तान डे सेलिब्रेट किया जाता है। और इस तरीके से जो पाकिस्तान की डिमांड है वो फुल फ्लेजेड वे में आ जाती है। अगर हम लोग बात करें कि ये जो पाकिस्तान का प्रपोजल था ये किस किस तरीके से दिया गया था, तो देखिए पाकिस्तान के प्रपोजल के बारे में हम लोग थोड़ा सा बात कर लेते हैं। इसका जो पूरा रिजोल्यूशन था, एक तरीके से पूरा जो स्ट्रक्चर होता है कि क्या प्रोफॉर्मा होना चाहिए, स्ट्रक्चरिंग वगैरह जो काम की गई थी वो की गई थी सिकंदर हयात खान के द्वारा। तो this is Sikandar Hayat Khan के द्वारा। इसके अलावा अगर देखा जाए कि इसको प्रेजेंट किसने किया था, तो प्रेजेंट करने वाले थे फजलुल हक। तो this is Fazlul हक, इन्होंने प्रेजेंट किया था। और इसे एक तरीके से नॉमिनेट किसने किया था, या फिर कह लीजिए कि सपोर्ट किसने किया था, नॉमिनेट या फिर कह लीजिए सपोर्ट किसने किया था इस प्रेजेंट को, इन्होंने किया था खली कुंजमा। तो this is खली कुंजमा, कुंजमा, इन लोगों ने अल्टीमेटली चीज़ें की थी। हालांकि ये जो पाकिस्तान की डिमांड थी, पहले अगस्त रिजोल्यूशन आया था, अगस्त रिजोल्यूशन हम लोगों ने अभी देखा लिनलिथगो के टाइम पर आया था। इस अगस्त रिजोल्यूशन में डोमिनियन स्टेटस की बात की गई थी।
इस डोमिनियन स्टेटस के बाद में अल्टीमेटली जो हमारे जिन्ना साहब थे, इन्होंने पाकिस्तान की डिमांड जो है वो बढ़ा दी थी और इन्हीं के कहने पर अल्टीमेटली जो नेक्स्ट रिजोल्यूशन आती है that is the Cripps mission जब आता है तो क्रिप्स मिशन या क्रिप्स प्रपोजल जो भी आप बोलना चाहें, जब ये आता है तो अल्टीमेटली इन्होंने अगस्त रिजोल्यूशन में जो जो पॉइंट रहते हैं वो तो पॉइंट रहते ही रहते हैं, प्लस साथ ही साथ में एक और चीज़ जोड़ दिया जाता है सेपरेट स्टेट का, सेपरेट स्टेट का। हालांकि यहाँ पर खुल करके बातें पाकिस्तान की नहीं की रहती है, लेकिन हाँ पाकिस्तान इनडायरेक्ट वे में ज़रूर यहाँ पर कहा जाता है। लेकिन जिन्ना साहब कहते हैं नहीं, हमें डायरेक्ट चाहिए, एकदम लिखित रूप में चाहिए कि यहाँ पर पाकिस्तान को आप सपोर्ट कर रहे हैं, ऐसा चाहिए होगा। लेकिन अल्टीमेटली यहाँ पर यही होता है कि पाकिस्तान की डिमांड हो जाती है। तो डिमांड ऑफ पाकिस्तान के बारे में ऑलरेडी हम लोगों ने देख लिया है, सो ये समझ में आ गया होगा आपको कि क्या चीज़ें आखिर में चल रही हैं। फिर अल्टीमेटली क्या होता है कि पाकिस्तान के सेशन के बाद में एक अलीगढ़ प्लान बनाया जाता है। So this is Aligarh plan. इस, इस अलीगढ़ प्लान को बनाया गया था ज़फ़रुल हसन और हुसैन के द्वारा, ज़फ़रुल हसन और हुसैन के द्वारा बनाया गया था। और यहाँ पर चार इंडिपेंडेंट स्टेट को लेकर के बोला गया था और इसी को बोला था टुकड़े टुकड़े गैंग। आज की डेट में टुकड़े टुकड़े गैंग अलग मतलब निकल गया है, लेकिन एक्चुअल में this is the meaning. यहाँ पर क्या है, पाकिस्तान, नॉर्थ वेस्ट, बंगाल, हैदराबाद, हिंदुस्तान, ये चार इंडिपेंडेंट स्टेट बनेंगे, ऐसा अलीगढ़ प्लान बनाया गया था, टुकड़े टुकड़े गैंग बनाया गया था। ऑब्वियस सी बात है कांग्रेस इसे रिजेक्ट कर देगी, ये पूरा का पूरा बकवास जो है इसे कैंसिल कर दिया गया था, रिजेक्ट कर दिया गया था। और गांधी जी ने क्या किया, गांधी जी ने देखा कि भाई उनके जिगर के टुकड़े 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 होते जा रहे हैं, तो इस कारण से इन्होंने क्या किया, इंडिविजुअल सत्याग्रह पर यह बैठ गए थे। अगर बात किया जाए कि आखिर में कांग्रेस गांधी और गांधी क्यों गाना गाने लगी थी, क्योंकि अभी तक तो गांधी जी का सपोर्ट ही नहीं मिल, मतलब गांधी जी को सपोर्ट ही नहीं कर रहे थे सॉल्ट सत्याग्रह के बाद में। यहाँ पर तो बल्कि जो होता है, अ, लोगों ने सपोर्ट करना बंद कर दिया था। तो उसके कारण से तीन कारण थे बेसिकली। पहला कारण था कांग्रेस के बाद में अब कोई भी फ्यूचर प्लान नहीं था, कांग्रेस को समझ में नहीं आ रहा था क्या करें। दूसरा, सुभाष चंद्र बोस भी अब निकल चुके थे फॉरवर्ड ब्लॉक बना करके अलग तरीके से। इसके अलावा टुकड़े टुकड़े गैंग के साथ में कैसे डील करना है, क्योंकि गांधी जी एकमात्र ऐसे बंदे थे जो डील कर सकते थे। इसके अलावा अगस्त ऑफर आ रखा था जिसमें निगोसिएशन करना था और गांधी जी ही अच्छा निगोसिएशन कर सकते थे। गांधी जी ने भी कहा बाप बाप होता है, तो ब्रिटिशर को ये कहा now come to the papa. तो यहाँ पर क्या होता है कि अल्टीमेटली क्या होता है कि इंडिविजुअल सत्याग्रह कर दिया जाता है हमारे गांधी जी के द्वारा। तो अल-, देखिए गांधी जी के पास एक बहुत बड़ा वेपन था और वो था सत्याग्रह। इन्होंने डिफरेंट डिफरेंट रेसिपी बनाई थी सत्याग्रह की और अल्टीमेटली इन लोगों ने सत्याग्रह को लेकर के चीज़ें किया था। तीन सत्याग्रही इसमें बनाए जाते हैं, विनोबा भावे को, जवाहरलाल नेहरू को और ब्रह्मदत्त को। ये तीनों लोगों का नाम याद रखिएगा।
विनोबा भावे का नाम आप लोगों ने और भी नाम सुना होगा भूदान मूवमेंट के रूप में, लेकिन खैर हम लोगों ने डिस्कस नहीं किया है, बट, uh, that is okay. चलिए खैर, इंडिविजुअल सत्याग्रह स्टार्ट होता है 17 अक्टूबर 1940 से, पवनार महाराष्ट्र से शुरू होता है। इसका एम क्या रहता है? Number 1, to show that nationalist patient was not due to weakness. हम कमजोर नहीं है, सत्याग्रह करना है तो हम कमजोर नहीं है ऐसा दिखाना। To express people's feeling that they were not interested in the war, हम लोग इंटरेस्टेड नहीं है वॉर में, एंड, um, इस वजह से जो होता है, मतलब देखिए, there were, uh, they made no distinction between Nazism and the double autocracy. जैसे क्या होता है कि अगर मान लेते हैं कि आप अपने किसी भी एक्टिविटी को करने के लिए अगर आप जेनोसाइड कर रहे हैं तो एक तरीके का वो वायलेंस माना जाता है, और जेनोसाइड कहीं से भी एक्सेप्टेड नहीं होनी चाहिए, चाहे वो इंडिपेंडेंस के लिए लड़ा जा रहा हो या किसी के राइट के लिए लड़ा जा रहा हो, कुछ भी हो। अगर आप जेनोसाइड करके कोई भी काम कर रहे हैं तो that is not acceptable. It should always be peaceful. यह हमेशा टेबल पर बैठ के करना चाहिए, न कि वॉर ग्राउंड पे। तो जो जेनोसाइड होता है वो कहीं से भी एक्सेप्टेबल नहीं होता है। इवन आज की डेट में अगर हम लोग देखेंगे तो जेनोसाइड कहीं से भी कोई भी रिजल्ट हमें नहीं देता है। अल्टीमेटली पीस टॉक्स ऑर्गेनाइज होते ही होते हैं और यही पीस टॉक हैं जो अल्टीमेटली हमें एक कंक्लूजन पर ले आते हैं। To give another opportunity to the government to accept Congress demand peacefully, the demand of Satyagrahi would be the freedom of speech against the war through an anti war declaration and they were suppose to march towards Delhi. और इस तरीके से नाम आ गया था दिल्ली चलो मूवमेंट। और विनोबा भावे जो थे वो पहले थे सत्याग्रह को एक्सेप्ट करने वाले और नेहरू थे दूसरे, तीसरे थे ब्रह्मदत्त, इनका भी नाम याद रखिएगा। लेकिन इंडिविजुअल सत्याग्रह भी जो है वो रोक दिया जाता है, केवल दो ही मंथ के लिए चलाया जाता है और अल्टीमेटली दिल्ली चलो का नारा दे दिया जाता है। कांग्रेस अब क्या है, कुछ भी नहीं मिल रहा था, गांधी अल्टीमेटली गॉट फुटेज, लेकिन फिर अल्टीमेटली क्या है, क्रिप्स मिशन आ जाता है और क्रिप्स मिशन में उन्हीं सब पुरानी चीज़ों को वापस से फिर से एक नया मॉडिफिकेशन करके एक नए तरीके का रेसिपी बना करके दे दिया जाता है, जिसके बारे में ऑलरेडी हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है, सो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इसके बाद से स्टार्ट होता है Quit India Movement. अब देखिए अगस्त रेजोल्यूशन आ चुका था। अगस्त रेजोल्यूशन को कभी भी आप अगस्त मतलब रेजोल्यूशन के साथ में इस अगस्त रिवॉल्यूशन को मत कंफ्यूज होइएगा, because this is Quit India Movement and this is August revolution. August resolution जो आया था वो 1940 में आया था। इस Quit India Movement के रीज़न क्या थे और क्या हुआ था सीन आखिर में, तो ध्यान से समझिएगा। 1940 में अल्टीमेटली कांग्रेस ने पहले इनफैक्ट 1939 में ही डिमांड कर दिया था कि हमें एक इंटरिम नेशनल गवर्नमेंट बनाने दीजिए, नहीं बनाने देंगे तो फिर ऑब्वियस सी बात है कि we are not going to support 1939 world war 2। लेकिन फिर अल्टीमेटली लिनलिथगो ने इस ऑफर को रिजेक्ट कर दिया था और अपना एक नया अगस्त ऑफर दे दिया था जो कि कहीं से भी एक्सेप्टेबल नहीं था हमारे इंडियंस को। अल्टीमेटली फिर धीरे-धीरे चीज़ें चलती हैं, गांधी जी अपना माहौल टाइट करते हैं और सुभाष चंद्र बोस यहाँ पर निकल करके अपना फॉरवर्ड ब्लॉक बना लेते हैं। सुभाष चंद्र बोस के बारे में अभी हम लोग थोड़ी देर में डिस्कशन करेंगे, सो don't worry.
अब इसके बाद से सीन ये होता है कि 1942 के अराउंड अराउंड में आते आते जो लोगों की डिमांड रहती है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। हमारे गांधी जी जो एक तरफ जो है इंडिविजुअल सत्याग्रह कर रहे होते हैं तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं मिलती है, और इस कारण से अल्टीमेटली क्या होता है कि इन्होंने Quit India Movement को लॉन्च कर दिया था। अल्टीमेटली आखिर में क्या-क्या रीजंस थे, तो पहला रीज़न था फेलियर ऑफ क्रिप्स मिशन, क्योंकि डिमांड नहीं पूरी की जा रही थी और गांधी जी ने भी देख लिया कि अब बातें करने से कुछ भी नहीं होगा, now this is the time of action, action का टाइम है। सेकेंड वर्ल्ड वॉर अब बिना कांग्रेस के कंसेंट के ये भी चीज़ें चली आ रही थी। इसके अलावा जापानीज पावर का एक इमरजेंस देखने को मिला था, जो कि पहले सिंगापुर, फिर मलाया और फिर बर्मा पे अटैक कर दिया था। तो कहीं ना कहीं लोगों के मन में एक डर आ गया था कि कहीं अब ब्रिटेन के 200 साल के बाद में कहीं 400 साल जापान का ना झेलना पड़े। इस कारण से भी एक Quit India Movement की बातें स्टार्ट हो गई थी। Indian leader were also under threat, तो जापानीज कॉलोनी को लेकर के थ्रेटन में थे। इकोनॉमिक सप्रेशन था। इसके अलावा misbehaviour with the Burmese migrant and East Bengal, तो जो भी लोग थे उनके साथ में मिसबिहेवियर हो रहा था, तो ये भी देख करके अल्टीमेटली इन सारी चीज़ों की शुरुआत हो जाती है। अगर बात किया जाए क्विट इंडिया रेजोल्यूशन और गांधी जी का जनरल इंस्ट्रक्शन क्या था, तो गांधी जी ने क्या किया था, जब भी मतलब ये Quit India Movement स्टार्ट होने वाला था उससे पहले ही लोगों को बुला करके एक सत्याग्रह का पाठ पढ़ा दिया था। इनमें इन्होंने कहा था कि देखो गवर्नमेंट सर्वेंट जो भी लोग हैं ये लोग पहले रिजाइन कर दीजिए, लेकिन कांग्रेस मतलब रिजाइन करिए ना करिए, लेकिन कांग्रेस के खिलाफ मत कोई काम करिएगा। सोल्जर्स को बोल दिया गया आप आर्मी को करिए ना करिए, लेकिन कभी भी एक देशवासी पर गोली मत चलाइएगा। स्टूडेंट को बोला गया कि अगर आप कॉन्फिडेंट है तभी केवल स्कूल कॉलेज छोड़िए, अदरवाइज छोड़ने की ज़रूरत नहीं है। पेजेंट को बोला गया अगर आपका ज़मींदार इंडियन है और इंडियन तरीके से अगर आपसे ज़मींदारी मांग रहा है तो फिर आप उसको टैक्स दीजिए, लेकिन अगर वो ब्रिटिश का गुलाम है या ब्रिटिश के तरीके से मांग रहा है तो फिर उसे आप रेंट नहीं पे करेंगे। प्रिंसेस जो थे उनको ये बोला गया कि आप जो है लोगों की सॉवरेनिटी एक्सेप्ट करिए, लोगों के बारे में सोचिए, ना कि ब्रिटिशर और अपने बारे में। Princely state people they support the ruler, उनको बोला गया, प्रिंसली स्टेट के जो लोग थे उनको ये बोला गया कि आप एंटी गवर्नमेंट रूल का, एंटी गवर्नमेंट रूल को बेसिकली जो होता है वो फॉलो करिए, उनको प्रमोट करिए और उसी के लिए इंडियन नेशन के लिए लड़िए। Quit India Movement में क्या होता है कि demand an immediate end to the British rule in India, अभी खत्म करिए। Declare commitment of free India to defend itself against all type of fascism and imperialism. Form a provincial government of India and after British withdrawal. Sanction a civil disobedience movement against British rule. तो ये काम किया गया था हमारे Quit India Movement के बारे में। अब थोड़ा सा Quit India Movement जो है एक, अ, पेन एंड पेपर पे हम लोग डिस्कस कर लेते हैं ताकि आपको एक बेटर तरीके से आइडिया हो जाए कि आखिर में क्या चीज़ें हैं और, अ, क्या-क्या हम लोग कर सकते हैं इस पूरे के पूरे सिस्टम में। देखिए Quit India Movement के बारे में हम लोग फटाफट जरा डिस्कशन कर लेते हैं। देखिए Quit India Movement के बारे में एक सेकेंड, हाँ तो Quit India Movement, इसकी शुरुआत होती है अगस्त रिवॉल्यूशन के तौर पर, तो this is August revolution. इसके कारण के बारे में तो ऑलरेडी हम लोगों ने देख लिया था। होता क्या है, 14 अगस्त फोर्टीन, सॉरी, 14 जुलाई को होती है पहली मीटिंग, और इस 14 जुलाई के मीटिंग में क्विट इंडिया को लेकर के रिजोल्यूशन आता है। तो वन सेकेंड, 14 जुलाई 1942 को, this is 1942, यहाँ पर जो होता है एनुअल मीटिंग होती है वार्धा में, और गांधी जी यहाँ पर जो है वो Quit India Movement का रिजोल्यूशन लेकर के आते हैं, और इन्हें, ये वार्धा में होती है, और इन्हें सपोर्ट नहीं किया जाता है। तो बहुत बड़ा एक झटका था गांधी जी के भी सपोर्ट नहीं मिल रहा था। फिर उसके बाद से 1942 में अल्टीमेटली जो होता है, अ, नेहरू और आज़ाद ने तिलक दिवस सेलिब्रेट किया था। तो this is तिलक दिवस यहाँ पर नेहरू और आज़ाद ने सेलिब्रेट किया था। फिर 1942 में अल्टीमेटली Quit India Movement की एक्सेप्टेंस हो जाती है, और यहाँ पर गांधी जी हमारे 13 पॉइंट एजेंडा लेकर के आते हैं, और उस 13 पॉइंट एजेंडा में हम लोगों ने ऑलरेडी देख लिया कि क्या-क्या चीज़ें थीं। जैसे ही ये Quit India Movement जो है लॉन्च किया जाता है, वैसे ही ब्रिटिश की जो फोर्सेज है ये भी एक्शन में आ जाती हैं, ये भी एक्शन में आ जाती हैं, और इन्होंने operation, this is operation zero hour चलाते हैं। ऑपरेशन जीरो आवर का मतलब है कि जो जहां पर भी है तुरंत उसकी गिरफ्तारी कर लो जा करके। और इस तरीके से हमारे गांधी जी, गांधी जी और गांधी जी के साथ में कौन होंगी, उनकी वाइफ तो रहेंगी ही रहेंगी, तो कस्तूरबा, this is Kasturba Gandhi, और साथ ही साथ में इनके जो सेक्रेटरी थे महादेव देसाई, महादेव देसाई, इन लोगों को गिरफ्तार करके अल्टीमेटली आगा खां पैलेस पर गिरफ्तार, मतलब कि यहाँ पर जो है जेल में भेज दिया जाता है। अब चूंकि सब लोगों को अलग-अलग इसलिए रखा जाता है क्योंकि कोई प्लानिंग ना हो सके, और दूसरी जगह पर यानी कि जो बाकी लोग हैं उन लोगों को अहमदनगर में रखा जाता है। तो this is Ahmednagar यहाँ पर रखा जाता है। क्लियर हो गया? तो ये चीज़ की जाती है। इसके अलावा कुछ लोगों को पटना वाले जेल में अरेस्ट किया जाता है। तो इस तरीके से अलग-अलग तरीके से सब लोगों को जो होता है रखा जाता है। अहमदनगर वाले में अगर देखा जाए कौन-कौन यहाँ पर गिरफ्तार हुआ रहता है, तो Biju Patnaik, this is Biju Patnaik रहते हैं, this is Biju Patnaik. इसके अलावा छोटू भाई रहते हैं, this is छोटू भाई। नाम ऐसा देखिए कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है तो हम लोग रहने ही देते हैं। तो ये काम हो रहा था इस तरीके से। अब यहाँ पर देखिए क्या-क्या काम हुए हैं। यहाँ पर हमारे गोविंद बल्लभ पंत रहते हैं, गोविंद बल्लभ पंत, इनको भी गिरफ्तार किया जाता है और ये अल्टीमेटली योगेश के साथ में मिल करके जेल से कूद करके भाग जाते हैं और भाग करके अल्टीमेटली जो भी मिलिट्री सप्लाई या फिर रिवॉल्यूशनरी को जो भी वेपन्स वगैरह दे सकते हैं वो देना शुरू कर देते हैं। इसके अलावा कुछ और भी लोग रहते हैं जो रेडियो फंक्शन करते हैं। रेडियो, रेडियो फंक्शन करने का मतलब जैसे उषा मेहता है, this is Usha Mehta, ठीक है, या फिर जो आपके जयप्रकाश नारायण हो गए, या फिर आपके मतलब जितने भी आप दिल्ली में हॉस्पिटल का नाम सुनते हैं वो सारे अल्टीमेटली क्या है, रेडियो वाला इस तरीके से अंडरग्राउंड एक्टिविटी कर रहे थे। ये जो रेडियो थे वो दो जगहों पे थे, एक थी नासिक में और दूसरी थी बॉम्बे में। नासिक और बॉम्बे में। अल्टीमेटली इन दोनों के बारे में ब्रिटिशर को पता लगता है और ब्रिटिशर क्या करते हैं कि इन दोनों को अपने कब्जे में ले लेते हैं। तो रेडियो वाला जो मोमेंट है वो कहीं ना कहीं फिर फेल हो जाता है। इस रेडियो के मोमेंट के फेल होने के बाद में जब गांधी जी को पता चलता है तो गांधी जी यहाँ पर क्या करते हैं, अपना वही पुराना वेपन निकालते हैं, 21 डे का फास्ट रख लेते हैं, फास्ट ऑन टू डेथ रखते हैं और कहते हैं कि यार ऐसा है, ये काम नहीं होना चाहिए था। लेकिन खैर अल्टीमेटली गांधी जी का ये जो 21 डे का फास्ट था उसमें तबीयत खराब होती है और इनको रिलीज़ कर दिया जाता है। जब ये रिलीज़ किए जाते हैं तब तक इनफैक्ट उससे पहले ही कस्तूरबा गांधी और महादेव देसाई इन लोगों की डेथ हो चुकी होती है और इनका क्रिमेशन भी किया जा चुका होता है। तो बिना गांधी जी, मतलब गांधी जी एक तरफ जेल में बंद है और बाकी दूसरे साइड में उनकी वाइफ और उनके जो सेक्रेटरी है उनकी ऑलरेडी डेथ हो चुकी है। तो ये काम हो गया था गांधी जी के, मतलब एक बहुत बुरी घटना हो गई थी गांधी जी के साथ में। लेकिन इस Quit India Movement का इतना बड़ा असर था कि ये लीडरलेस रिवॉल्यूशन था, कहीं कोई लीडर नहीं है, फिर भी सारी घटनाएं एक साथ होती रह रही हैं, वो भी अनइंटरप्टेड वे में चल रही थी। इसी अनइंटरप्टेड वे में पैरेलल गवर्नमेंट भी चलना शुरू हो गई थी, मतलब कुछ एरियाज आज़ाद हो गए थे। इसमें से एक एरिया था जो था बलिया का इलाका, जहां पर चिट्टू पांडे की गवर्नमेंट चल रही थी। तो this is Chittu Pandey की गवर्नमेंट यहां पर चल रही है। इसी तरीके से टामलुक, this is Tamluk, Midnapore में भी गवर्नमेंट चलनी शुरू हो गई थी, मिदनापुर। और यहाँ पर जो गवर्नमेंट चल रही थी वो जतिया सरकार की चल रही थी, this is जतिया सरकार। इसी तरीके से सतारा में भी गवर्नमेंट चलना शुरू हो गई थी और यहाँ पर जो है प्रति सरकार चल रही थी, तो this is प्रति सरकार। तो यहाँ पर जो है ये सारी सरकारें जो होती हैं वो चलना शुरू हो गई थी। एक तरीके से कह लीजिए कि Quit India Movement जो है अपने चरम सीमा पर आ गया था। क्विट, और इस चरम सीमा पर कौन-कौन लोग हैं ग्राउंड पे, देखिए गांधी जी 1944 में छूट करके आएंगे जेल से, लेकिन जो बाकी कांग्रेसमैन है ये अभी भी देखिए कहाँ पर हैं, ये बाकी अभी भी लोग जेल में हैं, सारे लोग जेल में हैं। 1942 जैसे ही मूवमेंट शुरू हो रहा है वैसे ही इन लोगों को जेल में डाला चु-, जा चुका है। तो ग्राउंड पे कौन-कौन काम कर रहा है, ग्राउंड पे काम हुई थी जैसे कि जयप्रकाश नारायण काम कर रहे थे, उषा मेहता काम कर रही थी, ये लोग काम कर रहे थे, रेडियो एक्टिविटी काम कर रही थी, पैरेलल गवर्नमेंट चल रहे थे। लेकिन इस समय ये जो ग्राउंड एक्टिविटी चल रही थी सो चल रही थी, लेकिन इस समय जो एक्शन में थे वो थे सुभाष चंद्र बोस एंड इनकी आईएनए आज़ाद हिंद फौज। यह आज़ाद हिंद फौज जो है वो बहुत ही एक्शन में थी और ये कहीं ना कहीं अपने आप में बहुत बड़ा थ्रेट था ब्रिटिश गवर्नमेंट के लिए भी। और इस कारण से अल्टीमेटली जो है सुभाष चंद्र बोस के बारे में जब हम लोग देखेंगे तो देखेंगे कितना बड़ा ये मूवमेंट था। गांधी जी के 13 पॉइंट एजेंडा के बारे में बात करें तो वही सब पुरानी चीज़ें हैं कि पीसफुल प्रोटेस्ट होना चाहिए, गांव शहर देहात हर जगह पर फैला होना चाहिए, राइट्स और जो ब्लैक लॉज है उसके अगेंस्ट में होना चाहिए, नॉन वायलेंस होनी चाहिए, स्टूडेंट जो है अपने मर्जी के हिसाब से छोड़ सकते हैं, कोई भी लीडर नहीं खोजेगा, वुमेन का पार्टिसिपेशन होना चाहिए, प्रिंसली स्टेट को पार्टिसिपेट करना चाहिए, सोल्जर्स फायर, फायर नहीं करेंगे, गवर्नमेंट एम्प्लॉय कभी भी मतलब अगेंस्ट the Indians नहीं जाएंगे, डू और डाई सिचुएशन रहेगी, ऑल इंडिया पार्टिसिपेशन रहेगा इररिस्पेक्टिव ऑफ धर्म, कास्ट, इन सब के अलावा। गांधी मत बनिए, सब लोग गांधी ही हैं ऐसा मान लीजिए। चरखा को एक सिंबल बना दिया गया था कि ये कभी रुकना नहीं चाहिए, और इस तरीके से यहाँ पर चीज़ें चल रही थी। रेडियो के तौर पे कौन-कौन थे? अरुणा आसफ अली हो गया, उषा मेहता, राम मनोहर लोहिया, जयप्रकाश नारायण, ये लोग काम कर रहे थे। तो ये तरीके थे बेसिकली जिसके थ्रू ये हमारा Quit India Movement जो है वो चल रहा था। क्लियर हो गया क्या चीज़ है? तो Quit India Movement ये पूरा का पूरा अपना चल रहा है, लीडरलेस मूवमेंट चल रही है एक साइड में। दूसरे साइड में हम लोगों ने जैसा कि अभी देखा कि बाहरी एक्टिविटी हो रही थी और वो कर रहे थे हमारे Subhash Chandra Bose, Subhash Chandra Bose and I N A. तो हम लोग अपने नेक्स्ट सेशन में देखेंगे सुभाष चंद्र बोस के बारे में और सुभाष चंद्र बोस ने किस तरीके से क्या-क्या काम किए हैं। ठीक है, तो फिलहाल हम लोग यहीं पर स्टॉप कर रहे हैं इस सेशन को। एक और क्लास आपकी लगेगी जहां पर हम लोग सुभाष चंद्र बोस के बारे में बात करेंगे और अल्टीमेटली हम लोग इंडिया को आज़ाद भी करा लेंगे। और इंडिया की आज़ादी भी एक बहुत ही बुरी घटना के साथ, पार्टीशन के साथ होगी। तो हम लोग देखेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में किस तरीके से क्या चीज़ होती है। ठीक है, किसी को कोई डाउट रहेगा तो आप अपने डाउट ईमेल या फिर टेलीग्राम करके पूछ सकते हैं। दोनों की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। पीडीएफ मटेरियल के लिए आप मेंबरशिप ले सकते हैं यूट्यूब पर। gs मेंबरशिप के बाद आप इस पीडीएफ को एक्सेस कर सकेंगे। इसके अलावा कुछ और भी वीडियोस का एक्सेस कर सकेंगे। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye and thank you so much.